तेरा दिन पहले गनेश पे ठाना शेत्र में सित पुद्दा रेश्वर राम मंदिर में दान पेटी से करीब 35,000 रुपे चोरी होने का आरोपी गिरफतार कर लिया गया है आरोपी का नाम संतरा मार्केट बजडिया निवासी मुकेश और फो मुक को गोपाल निहाय बताया गया है मुकेश संतरा मार्केट परिसर में फरसान की दुकान पर काम करता है वह शराप का आदी है और वर्ष 2022 में उस पर अप्राकरतिक यौन चार का भी आरोप लग चुका है मंदिर में 15 जनवरी तक प्रवचन शुरू थे यह प्रवचन का अंतिम दिन था उसे पता था कि कारेकरम के चलते दान पेटी में काफी पैसा जमा होगा इसलिए प्रवचन सुनने के बहाने मुकेश मंदिर में गया और रेकी करके बाहर आ गया देर रात उसने मंदिर के पीछे का गेट काट कर भी प्रवेश किया और दान पेटी से करीब 35,000 रुपे चोरी करके वहाँ से फराध हो गया मामला दर्ज होते ही पुलिस ने जान शुरू की संभावना थी कि आरोपी चोरी के बाद में रोट से भागा होगा ऐसे में चोराहों पर लगे CCTV कैमरों की रिकॉर्डिंग जाची गई लेकिन कोई भी संदिक्त नजर नहीं आया पुलिस को शक हुआ कि चोर परिसर में रहने वाला हो सकता है इसी बीच खबरियों से पता चला कि मुकेश के पास काफी पैसे है जिनसे वह बहुत अधिक शराब पी रहा है और उसने ही मंदिर में चोरी की सुराग मिलते ही पुलिस ने उसे ढूनना शुरू किया लेकिन वह मिला नहीं इसे बीच पता चला कि मुकेश परिसर में दिखाई दे रहा है शुकरवार को पुलिस ने उसे धरदबोचा कड़ी पूचताच के बाद आखिरकार उसने चोरी कबूल दी साथ ही कहा कि वह चोरी की रख में नहीं लोटा सकता क्योंकि उसने सारा पैसा शराब में लगा दिया उसे गिरफ्तार कर लिया गया है सुरुपाजिक प्रेशी आफ्यरम्तेर दाकर हो ज्या आमी अपास कर तुदो अपास कर दास्ताना आमारा साउात्तर का शांकि तंत्रिक टपास आणी कंडिकुपने माय थे नमे आमाला आरूपी नऊ-प्र लाडै। आमें आरोपी जा मागा हो तो काई दिवसा पासुन आनि आमारा तशिकार माहिती में आत्या प्रमाने आमें आरोपी नामें मुकेश निप मुक्कू गोपाल निहाए वह बावीच रिशे राना संत्रा मार्केट आये आनि मेल तो कम करना रहा हुनगा है याना सदरीजी च्व इन बीसे नियूस के लिए अखिलेश के साथ अभिशेक पांसी की रिपोर्ट